Ghaggar नदी में जो बाढ़ की सिचुएशन है उसमें सरदूलगढ़ की तरफ अगर हम बात करें तो वहाँ पर पानी जो है पिछले 2-3 दिनों से 53-54 हज़ार के लेवल पे जो है स्टैगनेटेड है। राजस्थान अगर डाउन स्ट्रीम बात करें, राजस्थान जो है हमारा जो पानी पहुंच रहा था राजस्थान साइफन पे वो डबल होके करीबन 22,000 क्यूसेक आज हो गया। इससे अगर सरदूलगढ़ से अपस्ट्रीम बात करें तो वहाँ पे जो है पानी का लेवल नीचे पहुँच रहा है। हमारे Sirsa ज़िले में जो घग्गर है वो एक तरह से अपस्ट्रीम और downstream of O2 all along the stretch वो अपने मैक्सिमम जो लेवल पे एक बार टच कर चुकी है। और अपस्ट्रीम में कुछ जगह पे हमारे जो वाटर लेवल है वो 1-2 इंच नीचे आने की बात सुनने में आई है। अगर मैं घग्गर नदी के अलॉन्ग बात करूँ तो सिचुएशन जी अंडर कंट्रोल है और पिछले 5, आज छठा दिन है, पिछले 6 दिन से जो है पानी हमारे डेंजर मार्क से ऊपर बह रहा है। बीच बीच में जहाँ जहाँ हमारे पास लीकेजेस की खबर आई वहाँ पर हमारी टीम ने जाके उसको प्लग करने का जो है प्रयास किया है। आज के दिन हमारे पास जो मुख्य जो अगर कोई ब्रीच हुआ है तो एक जगह जो माइनर रत्ता खेड़ा माइनर है वहाँ पर एक ब्रीच हुआ है और एक जो रंगोली नाला है उसमें एक जगह जो है ब्रीच हुआ है। रत्ता खेड़ा माइनर दोनों जगह जो पानी है अभी खेतों में ही जो है जा रहा है और दोनों जगह हमारी टीमें लगी हुई है। और एक जो चैलेंज, नया चैलेंज हमारे पास आ रहा है वो जो है रंगोई नाले के अलोंग जो फतेहाबाद से पानी फैल के जो आ रहा है वो एक जो है दूसरा जो चैलेंज है जो हमारे Sirsa को मोस्ट प्रॉब्ली कल जो है ये जो स्पिल ओवर पानी है या फिर वो हमारे Sirsa ज़िले में कल एंटर हो जाएगा। ये जो स्पिल ओवर है ये मोस्ट प्रॉब्ली जो रंगोई नाले का जो चैनल का जो रूट है उसके अलॉन्ग ही जाएगा, बट एक संभावना ये भी है कि ये हमारे Sirsa सिटी के अंदर भी इसके आने की संभावना है। उसको लेकर हमने अधिकारियों के साथ आज सुबह बैठक करी है और हमारा ये प्रयास है कि हम लोग इसको चैनल के अलॉन्ग ही डाइवर्ट करके इसको जो रंगोई चैनल के अलॉन्ग ही इंश्योर करें फ्लो करते हुए आगे अपना खेतों के थ्रू निकल जाए और किसी भी चाहे गांव की आबादी या शहर की आबादी में वो ना आए।
सर, इसके अलावा छुट्टियाँ सर एक्सटेंड हुई।
हाँ जी, जो हमारे 49 जो गांव लगते हैं घग्गर नदी के अलॉन्ग उनमें हमने जो है सरकारी और प्राइवेट स्कूलों में छुट्टियां जो है इस शनिवार तक एक्सटेंड कर दी हैं वाटर लेवल्स और घग्गर की सिचुएशन को देखते हुए।